परिचय। राहुल अपने घर की छत की बालकनी में बैठा हुआ है। वह वाहन पार्क करने वाले स्थान पर खड़े स्कूटर और कारों की संख्याओं को गिनने में व्यस्त है। वह बताता है कि स्कूटरों की संख्या कारों की संख्या से अधिक है। इस अध्याय में आप बड़ी और छोटी संख्याओं को जानेंगे। आओ सीखें। 10 से 20 तक की संख्याएँ लिखना। बड़ी तथा छोटी संख्याओं का पता लगाना। क्रमसूचक संख्याओं को पहचानना। 10 से 20 तक की संख्याएँ। इन रंगीन गेंदों को देखें। आओ हम इन्हें गिनते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ और नौ। आओ हम एक और जोड़ते हैं। हमारे पास दस गेंदें हैं। नौ और एक मिलकर दस होते हैं। आओ हम इन गेंदों को एक बाल्टी में डालते हैं। अब हमारे पास दस गेंदों का एक समूह है। एक नई बाल्टी लेते हैं, इसमें एक गेंद डालते हैं। अब हमारे पास दस गेंदों का एक समूह और एक गेंद है। दस और एक मिलकर ग्यारह होते हैं। दूसरी बाल्टी में एक और गेंद डालते हैं। अब हमारे पास दस गेंदों का एक समूह और दो गेंदें हैं। दस का समूह और दो मिलकर बारह होते हैं। दूसरी बाल्टी में एक और गेंद डालते हैं। दस का समूह और तीन मिलकर तेरह होते हैं। दस का समूह और चार मिलकर चौदह होते हैं। दस से बीस तक की संख्याएँ। दस का समूह और पाँच मिलकर पंद्रह होते हैं। दस का समूह और छह मिलकर सोलह होते हैं। दस का समूह और सात मिलकर सत्रह होते हैं। दस का समूह और आठ मिलकर अठारह होते हैं। दस का समूह और नौ मिलकर उन्नीस होते हैं। दहाई और इकाई का समूह। इन पके केलों को देखें। ये कितने अच्छे दिखते हैं। आओ हम इन्हें दस के समूह में बांटते हैं।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ और दस। हम दस के एक समूह को गिन चुके हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। एक और दस का समूह बन गया। अब हमारे पास दो समूह हैं, जिसमें से प्रत्येक में दस केले हैं। दस के दो समूह मिलकर बीस होते हैं। कम और ज़्यादा। इन दो चित्रों को देखिए, इनमें से किसमें ज़्यादा चिड़िया हैं? अगर आप देखें तो पाएँगे कि पहले चित्र में तीन चिड़िया हैं, जबकि दूसरे चित्र में पाँच चिड़िया हैं। इसे देखकर हम बता सकते हैं कि दूसरे चित्र में पहले चित्र से ज़्यादा चिड़िया हैं। आइए दो और चित्रों को देखते हैं। उल्टी तरफ़ के चित्र में शर्मा का परिवार है तथा सीधी तरफ़ के चित्र में पांडे का परिवार है। अब बताइए कि इनमें से किसके परिवार में ज़्यादा सदस्य हैं। अगर हम दोनों परिवारों के सदस्यों की गणना करें तो हमें पता चलेगा कि शर्मा के परिवार में सात सदस्य हैं, जबकि पांडे के परिवार में पाँच सदस्य हैं। इससे हमें पता चलता है कि शर्मा के परिवार में ज़्यादा सदस्य हैं। आओ खेलें, सही उत्तर को चुनें। उस चित्र पर क्लिक करें जिसमें अधिक बल्ब हैं। छोटी और बड़ी संख्याएँ। याद रखें कि शर्मा परिवार में सात और पांडे परिवार में पाँच सदस्य हैं। शर्मा परिवार में अधिक सदस्य हैं। इसका मतलब है कि संख्या सात संख्या पाँच से बड़ी है। इस तरह हम कह सकते हैं कि बाद में आने वाली संख्याएँ पहले आने वाली संख्याओं से बड़ी होती हैं। संख्या चार संख्या दो से बड़ी है। संख्या पंद्रह संख्या दस से बड़ी है। आओ, अब हम इस उदाहरण को दूसरी तरह से देखते हैं। पांडे परिवार में कम सदस्य हैं। इसका मतलब है कि संख्या पाँच संख्या सात से छोटी है। इस तरह हम कह सकते हैं कि बाद में आने वाली संख्याओं से पहले आने वाली संख्याएँ छोटी होती हैं। संख्या दो संख्या चार से छोटी है।
संख्या दस संख्या पंद्रह से छोटी है। क्रम सूचक संख्याएँ। इन लोगों को देखें। ये दूध खरीदने के लिए एक पंक्ति में खड़े हुए हैं। स्थान एक पर खड़ा व्यक्ति पहला है। स्थान दो पर खड़ा व्यक्ति दूसरा है। स्थान तीन पर खड़ा व्यक्ति तीसरा है। स्थान चार पर खड़ा व्यक्ति चौथा है। स्थान पाँच पर खड़ा व्यक्ति पांचवां है। स्थान छह पर खड़ा व्यक्ति छठवां है। स्थान सात पर खड़ा व्यक्ति सातवां है। स्थान आठ पर खड़ा व्यक्ति आठवां है। स्थान नौ पर खड़ा व्यक्ति नवां है। स्थान दस पर खड़ा व्यक्ति दसवां है। हमने क्या चर्चा की? दस के दो समूह मिलकर बीस बनाते हैं। पहले आने वाली संख्याएँ बाद में आने वाली संख्याओं से छोटी होती हैं। बाद में आने वाली संख्याएँ पहले आने वाली संख्याओं से बड़ी होती हैं।